हेलो, मैं Preeti easy to cook से आज मैं आपको स्टफ़ breadpakora बेसन वाला बनाना बताऊंगी। इसे हम तरह तरह की चटनियों के साथ खा सकते हैं। इसके लिए मैंने ये चार पांच बॉयल आलू लिए हैं। आलू मैंने हमेशा पहले से बॉयल थे, जो ठंडा होने पर मैंने इस तरह से मैश कर लिए हैं। ये बेसन लिया है बाउल में, जिसको हम नॉर्मल जो पकौड़े वाला हम पकौड़ी बनाते हैं उस तरीके का बेसन घोलकर तैयार कर लिया है। ये एक कटी हुई प्याज है, महीन महीन कटी हुई प्याज, लाल मिर्च पाउडर, नमक टेस्ट के अनुसार, तीन चार हरी मिर्च हैं बारीक कटी हुई, ये अमचूर पाउडर यानी खटाई है, ये हरा धनिया कटा हुआ, और ये मैंने स्लाइस लिए हैं, ये दो स्लाइस लिए हैं, इनको इस तरीके से काट लिया है। यानी इस तरीके से हमारे दो ब्रेड के चार पकौड़े तैयार हो जाएंगे। ये खाने का सोडा। आलू हमारा पहले से उबला हुआ होना चाहिए, ठंडा, तभी अच्छी बनती है। कोई भी स्नैक्स हम बनाते हैं तो आलू हमारा ठंडा और पहले से उबला हुआ होना चाहिए। अब इस आलू मैश किए हुए आलू में खटाई डाली, नमक डाला, हरी मिर्च डाली, धनिया डाला, प्याज डाली। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। लाल मिर्च डाली, चाट मसाला भी आप डाल सकते हैं। अब इस सामान को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक ये देखिए मिक्सचर तैयार कर देंगे स्टफिंग। अभी जो बेसन हमने घोल के रखा हुआ था, करीब हम इसको पंद्रह बीस मिनट बाद हमें इसमें जब बनाएंगे उसी समय हम इसमें थोड़ा सा सोडा डालेंगे और नमक डालेंगे। बाकी इसमें हमें और कोई मसाला नहीं डालना है क्योंकि मसाले हमारे आलू में डल गए हैं। अब इसको अच्छे से फेंट लेंगे। जो ब्रेड के पीसेस हमने काट के रखे हुए हैं, अब उसमें हम अलग-अलग इसमें आलू का मिक्सचर से इसको स्टफ़ कर देंगे इस तरीके से। ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। कभी भी आपके कोई गेस्ट आ जाएं तो आप इसको तुरंत बना सकते हैं। इसमें ऑयल भी बहुत ज़्यादा नहीं लगता है। देखिए, और इसको हम तरह तरह की चटनियों के साथ, जैसा सीज़न है उसी तरह की चटनी के साथ खा सकते हैं। जैसे धनिया की चटनी है, पुदीने की चटनी, आमी की चटनी, आंवले की चटनी या फिर सॉस, टोमेटो सॉस। मैंने इसके साथ ही इसमें खटाई की भी इंस्टेंट चटनी बनाई है। अब तेल हमारा गर्म हो गया है। इस पकौड़े को हम बेसन में अच्छे से डिप करके और कढ़ाई में डाल देंगे फ्राई होने के लिए। ये एकदम से फूलकर बड़े-बड़े बन जाते हैं। देखिए, शुरू में हमारी गैस थोड़ी तेज़ होनी चाहिए, उसके बाद हम इसे मीडियम गैस पर धीरे-धीरे सेकेंगे एकदम करारा होने तक।
कभी हमारे पास अगर कोई भी चटनी तैयार नहीं है तो हम तुरंत ही खटाई से इंस्टेंट चटनी बना सकते हैं और ये उसी चटनी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। अब देखिए सिकने वाले हैं, इसको हम पलट देंगे एक एक करके। ये देखिए कितना इसका साइज़ भी एकदम कितना बड़ा हो गया है। ये एकदम बाज़ार जैसे सम लगते हैं ब्रेड पकौड़ा, जैसे कि बाज़ार में रेडीमेड मिलते हैं। जब ये अच्छे से सिक जाएँगे तो इनको हम बाहर निकालेंगे। अगर आपके पास इमली का पल्प तैयार है तो उससे भी हम इंस्टेंट चटनी बना सकते हैं और उसी चटनी के साथ ही अच्छे लगते हैं। जो मैं आपको अभी ये बताऊंगी। अभी तल गए हैं हमारे, इनको हम बाहर निकालेंगे। ये बनकर हमारे तैयार हैं ब्रेड पकौड़ा। अभी देखिए खटाई ली है, अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप इस तरीके से चटनी बना सकते हैं। खटाई, नमक, कटी हुई प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्च भी ले सकते हैं। ये लाल मिर्च पाउडर है। अब इस खटाई में नमक डाला। आप देखिएगा ये धनिया और पुदीने की चटनी से भी ज़्यादा ही टेस्टी लगती है चटनी, ख़ासतौर से इन पकौड़ों के साथ। लाल मिर्च डाली। अब इसमें हम पानी डाल देंगे और इसका अच्छा से एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। इस तरह से देखिए हमारी चटनी तैयार है, पकौड़े तैयार हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और नए नए डिश देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको तरह तरह के पकौड़े बनाने बताया था। Thank.